हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है HR tv channel पर। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से कई राज्यों के किसान सड़कों पर है। उनकी चिंता इस बात से है कि सरकार नया कानून बनाने जा रही है जिससे फसलों की न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP की व्यवस्था समाप्त हो जाएगी। वहीं सरकार का कहना है कि नए कानूनों से MSP पर कोई असर नहीं पड़ेगा और यह व्यवस्था पहले की तरह ही जारी रहेगी। इस बीच दोस्तों, हमें यह जानना जरूरी हो जाता है कि MSP क्या होता है, MSP की शुरुआत कैसे हुई, पहली बार किस फसल पर MSP लागू हुई थी और दोस्तों कितनी फसलों पर MSP दी जाती है, MSP कौन तय करता है, कैसे तय करता है। लेकिन दोस्तों, ये वीडियो देखने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नए नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको ऐसी वीडियोस टाइम टू टाइम मिल सके। तो चलिए दोस्तों, MSP के बारे में जानते हैं। सरकार किसान की फसल के लिए एक न्यूनतम मूल्य निर्धारित करती है जिसे MSP कहा जाता है। यह एक तरह से सरकार की तरफ से गारंटी होती है कि हर हाल में किसान को उसकी फसल के लिए तय दाम मिलेंगे। अगर मंडियों में किसान को MSP या उससे ज़्यादा पैसे नहीं मिलते तो सरकार किसानों से उनकी फसल MSP पर खरीद लेती है। इससे बाजार में फसलों की कीमतों में होने वाले उतार चढ़ाव का किसानों पर असर नहीं पड़ता। अब बताते दोस्तों, MSP की शुरुआत कैसे हुई। आज़ादी के बाद के द, शुरुआती दशकों में किसान इस बात को लेकर काफ़ी परेशान थे कि अगर किसी फसल का बम्पर उत्पादन हो जाए तो उन्हें अच्छे दाम नहीं मिल पाते थे। इस तरह से किसानों की लागत भी नहीं निकल पाती थी, जिस कारण वो आंदोलन करने लगे। इसके बाद लाल बहादुर शास्त्री के प्रधानमंत्री रहते हुए एक अगस्त उन्नीस सौ चौंसठ को एल के झा के नेतृत्व में एक समिति बनी जिसका काम अनाजों की कीमतें तय करने का था। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कौन सी फसल पर MSP सबसे पहली बार तय हुआ था। समिति की सिफारिशें लागू होने के बाद उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में पहली बार गेहूं के लिए MSP का ऐलान किया गया। इसके बाद से हर साल सरकार बुवाई से पहले फसलों के MSP घोषित कर देती है। MSP तय करने के बाद सरकार स्थानीय सरकारी एजेंसियों के जरिए अनाज खरीदकर फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया और नेफेड के पास उसका भंडारण करती है। फिर इन्हीं स्टोर से सार्वजनिक वितरण प्रणाली के जरिए गरीबों तक सस्ते दामों में अनाज पहुंचाया जाता है। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि फ़िलहाल कितनी फसलों पर MSP दी जाती है। शुरुआत में केवल गेहूं के लिए MSP तय किया गया था। इससे किसान बाकी फसलों को छोड़कर सिर्फ गेहूं की फसल उगाने लगे, जिससे अनाजों का उत्पादन कम हो गया। फिर सरकार की तरफ से धान, तिलहन और दलहन की फसलों पर भी MSP दिया जाने लगा। फिलहाल धान, गेहूं, मक्का, जई, जौ, बाजरा, चना, अरहर, मूंग, उड़द, मसूर, सरसों, सोयाबीन, शीशम, सूरजमुखी, गन्ना, कपास, जूट समेत बीस से अधिक फसलों पर MSP दिया जाता है। दोस्तों, MSP कौन तय करता है इसके बारे में भी जान लेते हैं। देश में MSP तय करने का काम कृषि लागत एवं मूल्य आयोग का है। कृषि मंत्रालय के तहत काम करने वाली यह संस्था शुरुआत में कृषि मूल्य के नाम से जानी जाती थी। बाद में इसमें लागत भी जोड़ दी गई, जिससे इसका नाम बदलकर कृषि लागत एवं मूल्य आयोग हो गया।
यह अलग अलग फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण करती है। वहीं गन्ने का MSP तय करने की जिम्मेदारी गन्ना आयोग के पास होती है। कैसे तय होता है MSP? MSP तय करने की प्रक्रिया काफ़ी जटिल और लंबी होती है। इसके लिए आयोग अलग अलग इलाकों में किसी खास फसल की प्रति हेक्टेयर लागत, खेती के दौरान आने वाले खर्च, सरकारी एजेंसियों की स्टोरेज क्षमता, वैश्विक बाजार में उस अनाज की मांग और उसकी उपलब्धता आदि मानकों के आंकड़े इकट्ठे करता है। इसके बाद सभी हितधारकों और विशेषज्ञों से सुझाव लिए जाते हैं। अंत में आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति इस पर अंतिम फैसला लेती है। दोस्तों, आपको MSP की वीडियो कैसी लगी, इसकी राय हमें कमेंट बॉक्स में दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।